हेलो स्टुडेंट्स चलिए स्टार्ट करते एक्सरसाइज 5.2 का क्योस्चन नंबर 17 देख लेते बिटा क्या है NCRT में एक बार स्टेटमेंट देखेंगे क्या है find the 20th term, क्या find out करनी हमने 20th term find out करनी है from the last term of the AP, AP गीवन है 3,8,13,253 तो यहाँ पे ध्यान क्या देना है बिटा, क्या का है, उसने 20th term तो find out करनी है from the last करनी है, पिछे से, पिछे से हमने 28th term find out करनी है तो सबसे पहले क्या करेंगे, AP लिख लेंगे हम 3,8,13,253 सबसे पहले क्या करेंगे, common difference देखेंगे बिटा A नहीं देखना, हमने 1st term नहीं देखनी है, common difference देखो पहले difference, D is equal to क्या होगा, 2nd term minus 1st term, 8 minus 3, means क्या आगया, 5 तो जो नई AP बनेगी, वो देखेंगे, पिछे से हमने 28th term find out करनी है तो इसको reverse कर लो, AP को, यहां पे क्या है बटा, 253, इसके बाद क्या होगा हमारे पास 5 इसमें से subtract करेंगे, तो क्या होगा, 248, फिर 243, इस तरीके से सीरीच चलेगी, 13,8,3 इसमें कहीं पे कोई doubt हो, तो मुझे बताना, हमने क्या किया, पिछे से find out करना था, तो reverse कर लिया, इसको starting की term ले ली इसका common difference, इन सब का common difference 5 था, तो 55 इसमें से subtract कर लिया, तो हमने एक नई AP generate कर ली बस इसमें और कुछ नहीं है, यहीं पे question आपका hover हो जाएगा, बहुत इजी question है आप आगे, यहाँ पे क्या करेंगे, फर्स ट्रम निकालेंगे, अब इस ट्रम से निकालना है, हमने जो कुछ भी निकालना है, एक है हमारा, 253, common difference क्या होगा, इस series का, इस series का common difference, 5 नहीं ले है, वो क्या आगा, माइनस का 5, अब हमने क्या करना है, बिटा, 28 रम फाइंड आउट करने है, मनतलव, n is equal to क्या है, 20, formula क्या होता है, an is equal to a plus n minus 1 into d, तो a20 is equal to a plus 20 minus 1 into d, put कर देंगे, a की value क्या है, बिटा, 253, plus, 20 minus 1 क्या होगा, 19 multiplied d की value क्या है, minus 5, तो क्या आजएगा यहाँ पर, 253, minus आजएगा, 95 जा क्या होता है हमारा, 19 की और 5 की multiply करेंगे तो, 95, 95 जा 95, इन दुनों को subtract किया, दुनों को क्या करेंगे, subtract, 253, minus 95 करेंगे तो क्या जाएगा हमारा, 158, तो क्या लिख देंगे, 20th term, of, AP is, 158, इसको हमने reverse क्यों करना पड़ा, क्योंकि उसने क्या कहा था, 20th term from the last, पिछे से 20th term हमने find out करनी थी, तो इसको क्या कर दिया, हमने reverse कर लिया, और यहाँ से हमने 28 term को find out कर लिया, जो की क्या है, 158, this is the answer, I hope यह question आपको clear होगा, कहीं पर कोई doubt हो तो मुझे comment कीजिए, otherwise इस channel को subscribe कीजिए, like कीजिए, और अपने friends के साथ share कीजिए, thank you students.